नमस्कार दोस्तों, welcome to Doorstep Education Point. उम्मीद है आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम jacobean to restoration age के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसकी जो टाइम पीरियड है उसको समझते हैं कि जो इसका जो टाइम पीरियड था वो आपको 1603 से लेकर 1700 तक देखने को मिलता है और इसमें ही आपको चार एजेस हैं वो देखने को मिलती हैं। तो जब क्वीन एलिजाबेथ की जब मृत्यु हो गई थी तभी जो जैकोबियन एज है वो स्टार्ट हुई थी। तो यहाँ पर जो जेम्स फर्स्ट था उसको यहाँ पर राजा बनाया गया था और उसने कब तक शासन किया था, 1603 से लेकर 1625 तक उसने शासन किया था। जब तक उसने शासन किया उसी एज को जैकोबियन एज कहा गया। और यहाँ पर आप पूछ सकते हैं कि जैकोबियन नाम ही क्यों पड़ा, उसका नाम तो किंग जेम्स था। तो यहाँ पर बात ऐसी थी कि जो लैटिन में जो इसका नाम हुआ करता था उसका नाम था जैकोब्स, तो उसी के नाम पर ही जो उसका लैटिन में नाम हुआ करता था उसके नाम पर ही इस एज का नाम जैकोबियन एज रख दिया गया था। और यहाँ पर आप ये समझ सकते हैं कि किंग जेम्स ने लगभग 22 सालों तक राज किया था। इसके बाद जो एज आती है उसमें आप देख सकते हैं कि कैरोलिन एज नाम की जो एज है वो आती है और यहाँ पर इसका जो टाइम पीरियड था वो 1625 से लेकर 1649 तक जो इसका टाइम पीरियड था वो चला। और इसमें जो सन ऑफ जेम्स, जो पहले वाला जो किंग था जैकोबियन एज में, जैकोबियन एज में जो किंग हुआ करता था उसका जो बेटा था उसका नाम था King Charles. King Charles first इस टाइम पर ये राजा बना कैरोलिन एज में। और जो किंग चार्ल्स था इसका लैटिन में नाम था कैरोलॉस। तो आप ये भी समझ सकते हैं कि इसी के नाम पर ही जो ये पीरियड है इसका नाम भी यहाँ पर रखा गया था। पर यहाँ पर किंग चार्ल्स भी यहाँ पर 24 सालों से ज्यादा राज नहीं कर पाया क्योंकि इसका 1649 में इसका जो सिर था वो कलम कर दिया गया था, सिर काट दिया गया था। इसके बाद जो एज आती है वो आती है कॉमनवेल्थ एज, जो कि 1649 से लेकर 1660 तक चली थी और इसे हम प्यूरिटन एज भी कहते हैं। और इसका जो नाम है वो कैसे पड़ा था इसके बारे में भी हम समझ लेते हैं। तो जब चार्ल्स फर्स्ट का जब सिर काट दिया गया तो उसका जो बेटा था चार्ल्स सेकंड वो फ्रांस भाग गया। फ्रांस भागने के बाद जो पार्लियामेंट रूल था उसको यहाँ पर चला दिया गया। उसको चला देने के बाद क्या हुआ कि जो ओलिवर क्रॉमवेल था वो क्या बन गया, पार्लियामेंट का हेड बन गया। और यहाँ पर जो थिएटर्स हुआ करते थे उसको भी यहाँ पर बंद कर दिया गया था। कब से कब तक, 1642 से लेकर 1660 तक, 1642 से लेकर 1660 तक जो भी थिएटर्स हुआ करते थे उनको यहाँ पर बंद कर दिया गया था। और यहाँ पर इसको जॉन मिल्टन की एज भी कहा जाता है क्योंकि वो भी एक प्यूरिटन हुआ करता था। और यहाँ पर 1658 में जो ओलिवर क्रॉमवेल था उसका भी यहाँ पर सिर काट दिया गया था। 1658 में ओलिवर क्रॉमवेल का भी सिर, सिर था उसको यहाँ पर काट दिया गया था। इसके बाद जो एज I उसको हम कहते हैं रेस्टोरेशन एज। रेस्टोरेशन का मतलब ही होता है रिस्टोर करना। और ये एज जो थी वो कितने से कितने टाइम तक चली थी, तो यह 1660 से लेकर 1700 तक चली थी। तो इसमें जो मोनार्की थी, मोनार्की तो आपको पता है ना क्या होती है, मोनार्की को यहाँ पर रिस्टोर कर दिया गया था और यहाँ पर इसीलिए इसको रेस्टोरेशन एज कहा जाने लग गया। तो जो चार्ल्स सेकंड था वो भी फ्रांस से वापस आ गया और उसको यहाँ पर राजा बना दिया गया। और जो जॉन ड्राइडन हुआ करते थे, जॉन ड्राइडन को यहाँ पर 1668 में फर्स्ट पोएट लॉरिएट बनाया गया था। और जो यहाँ पर थिएटर्स को खोलने का काम वो भी 1660 में किया गया था। फ्रेंच लिटरेचर को भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया और यहाँ पर उन्हीं थिएटर्स में जो वुमेन्स एक्टर हुआ करती थी वो भी परफॉर्म करने लग गई थी। क्वीन एलिजाबेथन के एज में और जब भी प्योरिटन का राज था वहां पर वुमेन्स को परफॉर्म नहीं करने दिया जाता था, बट इस एज में जो वुमेन्स हुआ करती थी वो भी यहाँ पर परफॉर्म किया करती थी थिएटर्स में। और यहाँ पर जो फीमेल राइटर हुआ करती थी उन्होंने भी यहाँ पर लिखना शुरू कर दिया गया था। काफी आपको साइंटिफिक जो डेवलपमेंट है वो भी आपको इसी एज में देखने को मिले थे। और इसमें अगर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट और पॉपुलर राइटर हुआ करते थे जो कि हमारे मास्टर काडर के सिलेबस में भी हैं, उन्हीं को हम मेनली बताने जा रहे हैं और इसके बाद जो आपको वीडियोस मिला करेंगी उन पर ही मिलेंगी। तो आप देख सकते हैं जो फेमस राइटर हुआ करते थे Jacobean to restoration पीरियड में, तो सबसे पहले थे John Donne, John Milton, Ben Jonson और जॉन ड्राइडन। तो आज के लिए इतना ही। मुझे लगता है आपको ये जो वीडियो है बहुत ही हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस तरह की जो वीडियोस हैं वो हम लाते रहते हैं। Thank you so much for watching. God bless you all.